ये युवा महोत्सव उमंग हमारे यहाँ कार्यक्रम किया जा रहा है। कल हमारे यहाँ क्रीड़ा महोत्सव हुआ था, जिसमें बच्चों ने खेल करा था, दौड़ लगाई थी। क्योंकि महामारी है तो हम ज़्यादा प्रतियोगिताएँ नहीं करा रहे हैं। सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए प्रतियोगिताएँ कराई थी। अब हमारे यहाँ सांस्कृतिक कार्यक्रम चल रहा है, ये दो दिन का कार्यक्रम है। आज हमारे यहाँ पोस्टर प्रतियोगिता है, ग्रीटिंग कार्ड्स है, नुक्कड़ है, ये कार्यक्रम कराए जाएंगे। बाकी का हमारे यहाँ कल होगा। तो आज बच्चों के सांस्कृतिक प्रतिभाओं को उभारा जाएगा। यहाँ पर इसलिए प्रतियोगिताएं इस तरह से करा रहे हैं कि बच्चे दूरी का ध्यान रखते हुए, मास्क लगाते हुए कार्यक्रम कर रहे हैं।
मैं वीरांगना रानी अवंतीबाई लोधी राजकीय महिला महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। आज हमारे यहाँ युवा महोत्सव कार्यक्रम शुरू हो रहा है और आज हमारे भारत के युवा नेता, प्रथम युवा नेता स्वामी विवेकानंद जी का जन्म दिवस भी है। उनके इसी उपलक्ष्य में युवा दिवस मनाया जाता है। युवाओं को बहुत प्रेरित किया स्वामी विवेकानंद जी ने। उनका बहुत प्रसिद्ध जो वक्तव्य है कि उत्तिष्ठ जागृत, उठो जागो और तब तक कार्य करते रहो जब तक कि अपनी मंजिल को, अपने उद्देश्य को, लक्ष्य को पा ना लो। और स्वामी विवेकानंद जी ने हम युवाओं को प्रेरित करने के लिए बहुत सारी जो है बातें लिखी हैं और उसमें ये भी लिखा है कि बीमार होना भी या कमज़ोर होना भी एक तरह की कमज़ोरी है। प्रयत्न करते रहो अपने स्वास्थ्य को, युवाओं के लिए उनका मैसेज था बना के रखो, अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रयास करो, अच्छा भोजन करो, अच्छा योगा करो और देश की ऊंचाइयों को, को देश को ऊंचाइयों तक पहुंचाओ। स्वामी विवेकानंद जी का जो पहला शिकागो में उनका वक्तव्य था, जिसमें उन्होंने सर्वप्रथम सर्वधर्म समभाव और वसुधैव कुटुंबकम की बात की थी कि उन्होंने ही सबसे पहले, आज हम इंटरनेट के युग में एक ग्लोबल विलेज की, ग्लोबलाइजेशन की, वैश्वीकरण की बात करते हैं। स्वामी विवेकानंद जी ने बहुत साल पहले ही कह दिया था कि ये पूरी वसुधा यानी पृथ्वी एक कुटुंब या परिवार के समान है और हम पूरे विश्व को जो है विश्व एक परिवार की तरह शांति और प्रेम से रहे और युवाओं को हमेशा उत्साहपूर्वक जीवन जीना चाहिए। उनका मेन थीम यही था और आज इस बात को पूरी दुनिया मानती है। यूनाइटेड नेशंस पीस ऑर्गेनाइजेशन इसी बात के लिए स्थापना इसी इसके लिए किया गया। चूँकि आज कोविड का दौर है और जैसा कि कहा जा रहा है कि ये कहीं ना कहीं मैनमेड वायरस है और कहीं ना कहीं ये जो है एक बायोलॉजिकल वेपन्स की तरह यूज़ किया गया है, तो इस दौर में ख़ास तौर से स्वामी विवेकानंद जी की बात बार-बार याद आती है और उसको हमें अमल करना चाहिए कि ये जो स्वास्थ्य खराब हो रहा है, युवा भी इससे अफेक्ट हो रहे हैं, बच्चे भी अफेक्ट हो रहे हैं जो नई स्ट्रेन आई है। स्वामी विवेकानंद जी के सिद्धांतों पर और उनकी विचारों पर अगर अमल किया जाए तो इस तरह की जो निगेटिव बातें, निगेटिव चीज़ें क्रिएट की गई हैं जिन भी देशों द्वारा, मैं नाम नहीं लूँगी कि क्या कौन श्योर है, लेकिन कहीं ना कहीं ये मैन मेड वायरस जो फैल रहा है, इस निगेटिविटी जिससे पूरी दुनिया अफेक्ट होगी, एक देश या एक जाति या एक धर्म के लोग नहीं बल्कि पूरे विश्व के लोग इससे कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं क्या डेफिनेटली बुरी तरह से प्रभावित होंगे, क्योंकि अब दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन बन चुकी है, इंटरनेशनली एक दूसरे से जुड़ चुकी है। तो आज स्वामी विवेकानंद जी का सिद्धांत और विचार बहुत ही प्रासंगिक हो चुके हैं, उनके विचारों पर हमें अमल करना चाहिए और वसुधैव कुटुंबकम को ध्यान में रखते हुए युवाओं के उत्थान, युवाओं के ऊपर उठने, युवाओं के स्वास्थ्य, युवाओं के अच्छे विचार पर जो है कार्य करना चाहिए। युवाओं को उनसे निश्चित ही प्रेरित होना चाहिए। धन्यवाद।